दोस्तों मैं सतेंगुमार स्विल एरियर चनले में आप सबको सवागत करता हूं दोस्तों हम सिविल ब्रांच के सिख सेमेश्टर के एक मोस्ट इंपॉर्टन सब्डेट CMAED पढ़ रहे हैं दोस्तों इसके पहले लेक्चर नमबर 3 में लेशन नमबर 1 तर पर समाब कर दिया है दोस्तों ये लेक्चरान नमबर आज served होता है दोस्तों लेक्जर 14 में हमने से नमबर इस्ट कर रहे हैं लेसे नमबर 2 का नाम है हमारा और चाइप विडियो में हमगे निर्माड आयोजना के चाइप स्टेज आप यह कॉंस्टरक्षन प्लानिंग इस भबन चर्वानचराण 캉ंट्रक्टर स्टेजंग निर्मार्रायोजन में करता है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। निम्र्मार्योजना के चर्वाति प्लानिंग हम सबसे पहला ट्वाटिक तो निर्माण आयोजन के निम्न मुख चरलों में विभाजित किया गया हमारा निर्माण आयोजना के स्टेज आप कंस्ट्रक्शन प्लानिंग के तीन चरलों में बाटा गया है पहला काउन काउन से है दोस्तों पहला हमारा निविदा पूर चरन प्री टेंडर स्टेज पहला किसरा है हमारा ठीका या अनुबन्द चरण कांट्रक्ट इस्टेज तो हमारे निर्मार आयोजना के चरण स्टेज आप construction planning के तीन चरण होते हैं। कौन-कौन से निवदापूर चलाण प्री टेंडर स्टेज। और दूसरा पूर अनुबन चलाण प्री कंटरक्ट स्टेज। तो दोस्तो इनहीं हम चरणो का विश्तार पूर्वक अध्यन करेंगे तो सबसे पहले देखते हैं हमारा निवदा पूर चराण प्री टेंडर स्टेज क्या होता है इसके बारे में हम विश्तार पूर्वक जानते हैं तो सबसे पहले काउन हमारा सबसे पहले हमारा निवदा पूर चराण प्री टेंडर स्टेज एक इस्टीमेट की तैयारी और एक टेंडर तैयार करने के लिए अधिकान संगठनों आर्गनाइजेशन में इसी तरह की प्रकिरिया होती है मतलब निवदा पूर चराण प्री टेंडर स्टेज टेंडर लेने के पहले जो चराण होता है उसके बारे में जानेगी तो एक इस्टीमेट की तैयारी और टेंडर तैयार करने के लिए अधिकान संगठनों आर्गनाइजेशन में इसी तरह की प्रकिरिया होती है एक छोटे संगठन के भीतर पर्योग की जाने वाली प्रकिरिया बड़ी संगठन की तुल्ला में आसान हो सकती है एक वरिष्ट प्रवंधन के साथ निर्माण की जिम्मेदारी साजह की जाती है जिससे आगड़न आसानी से किया जा सकता है तथा टीम भी आसानी से बनाई जा सकती है तो निविदा पूर चलारपी टेंडर स्टेज में क्या होता है इस इस्टीमेट की तैयारी और टेंडर तैयार करने के लिए अधिकान संगठनों आर्गनाजेशन में इसी तरह प्रकिरिया होती है पूर निवदा चलाण में क्या होता है कि टेंडर तैयार करने के लिए संगठनों में इसी तरह की प्रकिरिया होती है एक छोटे संगठन के भीतर परियोग की जाने वाली प्रकिर या बड़ी संगठन की तुल्णा में आसान हो सकती है किसके निवदापूर चरण से बड़े संगठन और्गनाइजेशन इस्टिमेट करने के लिए अधिक आपचारिक फार्मल द्रिष्टिकोन अपनाते हैं क्योंकि एक वरिष्ट प्रवंधन के साथ निर्माण की प्रिटेंडर इस्टि निवदापूर चरण इसको और हम देखती हैं एक आग्णन तयार करने के दोरांगिन चरणों को अपनाया जाता है पहला है निवदा करने का निर्णाय करना सबसे पहले हमारा होता है निवदा करने का निर्णाय लेना फिर है निवदापूर विवर तयार करना, सह ठीकेदार का विवरण तयार करना, निर्माल विधियों का विवरण तयार करना, आगलन दरों का विवरण तयार करना, निवदा पूर कारिक्रम बनाना, प्रारंभिक विवरण तयार करना, परिलाम का विशलेशल करना, कोई भी हमारा होता है दोस्तों, एक सबसे पहले हमारा निवधा करने के लिए निड़े के लिए हैं फिर है निवदा पूर्विवरन तयार करने तो ढान जब का उटो और मगा पयार नाल निवदा पूर कारिक्रम बनाना प्रारंभिक विवरण तयार करना और आखिरी में हमारा है परिडाम का विवरण परिडाम का विशलेशन करना दोस्तो हम पल लए हैं निर्माल आयोजना के चरण तो सबसे पहले हमने पढ़ा निप्दापूर चरण प्री टेंडर स्टेज के बारे में हमने पढ़ा अब हम दूस्रा देखेंगे प्री पूर अनुबंध पूर अनुबंध प्री कांट्रेक्ट स्टेज पूर अनुबंध चरण या फिर प्री कांट्रेक्ट स्टेज है हमारा दूसरा है निर्माल आयोजना के चरण में या निर्माल आयोजन के चरण में हमारे तीन चरण होते हैं पहला होता है निवदा पूर चरण दूसरा होता है पूर अनुबंध्ध चरह, तीसरा होता ठीका या अनुबंध चरह निवदा पूर चरह हमने पढ़ लिया है अब हम दूसरा पढ़ेंगे पूर अनुबंध चरह प्री-कांट्रेक्ट स्टेश, इसमें क्या होता इसको देखते हैं दोस्तों अनुबंध मतलब ठीका एक परति इच्छा रिवीव करनी चाहिए और अपनी योजना बनानी चाहिए निल्डए ठीका के फंडिंग ओठीकेदार तथा सप्लाइरों की नियुक्ति और सूचना आवसकता और संसाधनों की उपलगता से सम्मंधित होना चाहिए बजट कार योजना और कारक्रम तयार होना चाहि की पूर्ण प्रीकंट्रेक्ट इस्टेज के बारे में हम दोस्तों पढ़ रहे हैं एक बाद फिर से देखते हैं अनुबंध ठीका मल्लाब प्रीकंट्रेक्ट एक प्रतिबंता है कमिटमेंट है जब ठीके दार दौरा ठीका सिवकार कर लिए जाता है तो उसे उपलग जान कारी की समेच्छा करनी चाहिए और अपनी योजना बनानी चाहिए निरलाइट ठीका के फंडिंग उप ठीकेदार तथा सप्लायरों की न्युक्ति और सूचना और संसादनों की उपलब्दा से संबंधित होना चाहिए बजट कार योजना और कारक्रम तयार होना चाहिए तो पूर कांट्रेक्ट के कौन कौन से चरण है आप इसको देखते हैं दोस्तों पूर अनुबंध चरण में निमलिखित चरणों को समलित किया गया है कौन कौन से दोस्तों पहला है दोस्तो पूर अनुबंध विवरान तयार करना या बैठक आयोजित करना हमारा पूर अनुबंध है चरण में निम्लिखित चरणों को समलित किया गया है सबसे पहला है पूर अनुबंध विवरान तयार करना तथा बैठक आयोजित करना पूर अनुबंध जांच सूची तयार करना तीसरा है उप ठीके दारों तथा सप्लाइरों की नियुक्ति चौथा है अस्थल अभिन्यास आयोजना पांचवा असकताओं की अंसूची बनाना और छटवा है मास्टर कारक्रम तयार करना और जी नंबर पे हैं काम सुरू करने की वेवस्ता और हैं अनुबंध बजट की तयारी करना तो ये थे दश्थे हमारे अनुबंध प्री कंट्रक्ट स्टेज क्या होता है इसके बारे में हमने जाना तो दोस्तों अब हम तीसरा जानेंगे ठीका या अनुबंध चरण, contact stage क्या होता है? इसके बारे में जानते हैं. तीसरा है मारा ठीका या अनुबंध चरण, ठीका आयोजना चरण के अंसरगत आने वाले चरण निम लिखित हैं. पहला है छमाही तथा मासिक आयोजना समीच्छा, दूसरा है सापताहिक या अलपकाल आयोजना और तीसरा है दैनिक आयोजना और चौथा है प्रगृति की मासिक और सापताहिक रिपोर्ट और प्रदर्शन के बजट के प्रगृति और का तुलना अध्यन एक बार फिर से देखते हैं दोस्तों ठीका या अनुबंध चरण, contact stage, ठीका आयोजना चरण के अंतर प्रगत आने वाले चरण निमलिखी थे मासिक आयोजना समिच्छा दूसरा है और तीसरा है दैनिक आयोजना और चौता है प्रगृति की मासिक या सापताहिक रिपोर्ट और प्रदर प्रदर्शन के प्रगृति और तुलना का अध्यन तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आयोजना के चरह जाने रिमार आयोजना के तीन चरह होते हैं निवदा पूर चरह प्री टेंडर स्टेज दूसरा पूर अनुबन चरह प्री क्रांटक स्टेज और तीसरा ठीका या अनुबन चरह कांटक स्टेज तो दोस्तों उमीद करते हैं आपको तीन चरह समझ में आया हो यदि यह आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए बेल आइकन के आल पर क्लिक कर दीजिए और दोस्तों में भी सेर कर दीजिए थैंकू फार वाचिंग